देखिए, बजट सत्र से जबलपुर की आम जनता और साथ ही महिलाओं को लेकर उनका क्या सोचना है, क्या उम्मीदें महिलाएं जता रही हैं, आइए जानते हैं।
मध्य प्रदेश सरकार अपना बजट पेश करने जा रही है। ऐसे में इस बजट से प्रदेश के हर वर्ग को काफ़ी उम्मीदें हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे प्रदेश की आधी आबादी की, जिसके आधार पर मध्य प्रदेश का विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस लड़ा गया है। ऐसे में आज हम पहुंचे हैं जबलपुर में, जहां हमारे साथ महिला वर्ग मौजूद है और इनसे पूछेंगे कि वो इस सरकार के इस आने वाले बजट से कितनी उम्मीदें रखती हैं, क्योंकि ये बजट बेहद खास होगा। इसमें डॉक्टर मोहन यादव का बजट कहलाएगा और वो किस तरीके से एक नए विकास, एक नए विकसित मध्य प्रदेश की कल्पना से इस बजट को लेकर आ रहे हैं। ऐसे में इन महिलाओं का इनकी राय जानना बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि महंगाई, रोज़गार और तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो आज भी मध्य प्रदेश में बने हुए हैं, छाए हुए हैं। हम शुरुआत आपसे करते हैं, क्या किस तरह से उम्मीद रखती हूँ, चूँकि महंगाई की बात हम लगातार करते हैं, चूँकि बजट की बात होती है तो एक महिला होने के नाते आप लोग भी अपने घर का जो बजट बनाती हैं, खर्च करती हैं, बचाती हैं उसमें से और तमाम तरह की, तो मध्य प्रदेश सरकार से क्या उम्मीद है आपकी?
मध्य प्रदेश सरकार से हमारी ये उम्मीद है कि माननीय श्री मोहन यादव जी हम सब जो घर में जो बच्चे हैं उनकी शिक्षा का स्तर ज़रूर सुधारें, क्योंकि आज की डेट में आप देखिए प्राइवेट कॉलेजेस तो बहुत हैं और उनकी फ़ीस भी बहुत है और सब लोग चाह रहे, मतलब जो नहीं अफोर्ड भी कर पा रहे हैं वो भी प्राइवेट कॉलेजेस में जाने को मजबूर है। मैं चाह रही हूँ मोहन यादव जी से कि वो सरकार में, अपनी सरकार में शिक्षा का स्तर सरकारी स्कूलों या कॉलेजेस में सुधारें। तो मैं सरकार से ये चाहूँगी कि वो अपनी शिक्षा का बजट भी मध्यम वर्ग के लिए कुछ ऐसी योजनाएं, कुछ स्कॉलरशिप्स ऐसी लाएं कि जो जिससे मतलब अच्छी मतलब लोगों को फ़ायदा हो।
बिल्कुल, यानी कि एजुकेशन सेक्टर पर बड़ा काम करने की जहां पर सलाह दी गई है। और किस तरीके से आप देखते हैं, क्योंकि किचन का बजट अगर हम बात करें तो दाल महंगी है, गैस सिलेंडर महंगा है, सब्जियां महंगी हो रही हैं, दूध के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, ये एक बड़ा मुद्दा है।
ये बहुत बड़ा मुद्दा है। सरकार से हम लोग यही अपेक्षा करते हैं कि ये सब महिलाओं की छोटी छोटी सी चीज़ों पर ध्यान रखते हुए हम लोग का बजट लेकर चलें, समझ के चलें। पर इस पर सरकार का बिल्कुल बंदिश हस्तक्षेप हो ख़त्म हो गया ऐसा लग रहा है। मनमाने रेट, मनमाने हिसाब से अपने कभी भी रेट बढ़ जाते हैं, कभी भी सामान किसी भी तरीके से मिलता है। तो सरकार से ये अपेक्षा करते हैं कि थोड़ा हम लोगों को महिलाओं के ऊपर विशेष ध्यान रखें। ऐसे हेल्थ के ऊपर हम ध्यान देना चाह दे, देना चाहते हैं कि मध्य प्रदेश में सरकार हेल्थ के हिसाब से कोई हमको फैसिलिटी नहीं है मध्य प्रदेश में। हाँ, मध्यम वर्ग को बिल्कुल भी फैसिलिटी नहीं है।
खासकर मध्यम वर्ग को।
मध्यम वर्ग इतना वो भी टैक्स देता है, सब कुछ देता है, उसके बाद उसको कोई फैसिलिटी, गरीबों को कहीं आयुष्मान कार्ड है, कभी कोई सी कार्ड है, पर वह मध्यम वर्ग के लिए कोई कार्ड नहीं है। मध्यम वर्ग पिसता रहता है और मध्यम वर्ग की कोई सुने कहीं कोई वो भी नहीं है, भटकता यहाँ वहाँ भटकता रहता है वो।
बिल्कुल, क्योंकि बहुत बिल्कुल ये बिल्कुल सही बात की है, क्योंकि हेल्थ सेक्टर में काम करने की ज़रूरत है। एक मध्यम वर्ग परिवार में जब कोई बीमार पड़ जाता है तो उसकी पूंजी खत्म हो जाती है उसे ठीक करने में। ऐसे में ज़रूरत है कि प्रदेश सरकार इस बजट में हेल्थ को लेकर काम करे। लेकिन बात कर रहे हैं हम आधी आबादी की, और जब आधी आधी आबादी की बात करते हैं तो लाडली बहना योजना का जिक्र ज़रूर आता है। तेईस के पहले ये योजना शुरू हुई थी और एक बड़ा फैक्टर बनकर सामने आई। लेकिन इसमें भी बड़ी काट छांट की तब भी हुई और अभी भी ऐसी बात है। निम्न वर्ग की महिलाओं के लिए तो ये योजना वरदान साबित हुई, लेकिन मध्यम वर्गों के लिए क्या?
सबसे ज़्यादा मध्यम वर्ग ही पिसता है। कोई भी योजनाएं बनती हैं निम्न वर्ग के लिए बन जाती हैं। तो मैं माननीय मोहन यादव जी से अब अब अपेक्षा करती हूँ, आए हैं नए हमारे लिए, तो हमारी पूरी महिलाएं बड़ी खुश हैं कि आप हम लोगों से ये क्वेश्चन कर रहे हैं बजट के लिए। तो बस यही चाहेंगे कि किचन जो शुरुआत होती है बजट की, तो उस पर बहुत ध्यान दें, छोटी छोटी जो सब्ज़ी फल इन सब पे, और जो निम्न वर्ग के लिए किया जा रहा है तो मध्यम वर्ग के लिए भी वो थोड़ा सा ध्यान दें, क्योंकि इसमें हमेशा मध्यम वर्ग के लोग पिसते हैं। उच्च वर्ग के लोगों की कोई परेशानी नहीं होती है, निम्न वर्ग को फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, लेकिन मध्यम वर्ग वाले बेचारे ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं, तो उनके लिए करेंगे, ये मुझे अपेक्षा है सरकार से।
बिल्कुल, यानी कि मध्यम वर्ग पर फोकस करे सरकार अपने बजट पर, ये उम्मीदें यहाँ पर बैठी हैं। हमारे साथ और भी महिलाएं, आपसे बातचीत करेंगे, आप किस तरह की उम्मीद करती हैं और बजट में क्या प्रावधान हो ऐसे होने चाहिए जो महिलाओं के लिए सबसे लाभकारी हो?
जो हम लोग की कॉलोनी के आसपास शराब की दुकान खोली गई है उनको बंद करने के लिए सरकार को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हम लोग को निकलने में बड़ी तकलीफ़ होती है, स्पेशल शाम के टाइम। शाम के टाइम रोड में भी बाहर एक टाइप का ये डेवलप हो जाता है, तो बच्चों को लेने छोड़ने जाने आने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो हम सरकार को ये ध्यान देना चाहिए कि कॉलोनी के आसपास या कॉलोनी के अंदर कोई शराब की दुकानें नहीं होनी चाहिए, जिससे बच्चे और महिलाएं ज़्यादा प्रोटेक्ट रहें।
बिल्कुल, ये देखिए बहुत गंभीर मुद्दा यहाँ पर उन्होंने उठाया है, क्योंकि शराब जो है मध्य प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा रहा है, राजस्व को लेकर कहें या फिर विवादों को लेकर कहें। इसके पहले भी पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने शराबबंदी की मांग की थी और उसको लेकर आंदोलन भी किया, लेकिन शराबबंदी पर सरकार का कोई रुख साफ नहीं हो पाया। कोशिश यही रही कि नर्मदा तटों पर या बाकी पवित्र स्थलों पर शराबबंदी हो। आप किस तरीके से उम्मीद बनाती हो, क्या सलाह देंगी यहाँ पर?
मैं बस ये सलाह देना चाहूँगी कि जो अपनी ज़रूरी चीज़ें हैं रोज़ में, जैसे पेट्रोल आ जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी है, गैस सिलेंडर है, तो इन सब चीज़ों के रेट को कंट्रोल में रखना चाहिए, जिससे कि सबके लिए ईज़ी हो।
तमाम महिलाओं का यही कहना है कि सरकार जो है मध्यम वर्ग को ध्यान में रखकर ये बजट जारी करे, क्योंकि अगर आप जो ज़रूरत की चीज़ें ही सस्ती कर देंगे तो फिर जितनी इनकम है उसमें भी एक परिवार बेहतर तरीके से अपना जीवन यापन कर सकता है। Durgesh Kumar, news state, Jabalpur.